आज के फेशन के दोर पर हर कोई अपनी उंगलियों में सोने चांदी वह रतन के अंगोठी धारन करता है। फशन के होड में रिता है। नग धातू में धारन किये जाते हैं और धातू का विशेश प्रभाव हमारे शरीर पर पड़ता नगातू में तरजणी उंगली यदि स्वर्ण धारन किया जाए तो वह सबसे ज़्यादा उचित माना जाता है सूर्य से संबंदित है ब्रहस्पती से संबंदित है यह तरजिनी उंगली इस लिए इस उंगली में जितना स्वर्ण लाब देता है उतना किसी भी उंगली में नहीं देता है अगली उंगली मध्यमा होती है मध्यमा उंगली में लोहा फलित होता है शनी से संबंदित यह उंगली है इसलिए इसमें लोहा धारन करना चाहिए उसके बाद अनामी का उंगली में अनामी का उंगली में तामा धारन किया जाता है तामा मंगल के लिए भी धारन किया जाता है और रोगों के नाश के लिए भी तामा धारण किया जाता है उसके बाद कनिष्टिका उंगली जो है चीटी उंगली जिसे बोलते हैं इसमें चांदी धारण किया जाता है यह चंद्र से संबंदित है बुद्ध से संबंदित है यह हमारे क्रोध को शांत करती है इस उंगली में यदि हम चांदी धारन करते हैं तो इसलिए कनिष्टिका उंगली में हम चांदी धारन करें तो शुबफल प्राप्त होता है उसके बाद अंगुठा थम इसमें प्लेटेनियम यदि हम धारण करते हैं या चांदी का छला धारण करते हैं तो ये हमें शुबता प्रदान करती है इस प्रकार से हमें विचार ना चाहिए और कभी भी भूल करके भी मध्यमा उंगली में स्वर्ण नहीं धारण करना इसमें स्वर्ण धारण नहीं किया जाता है स्वर्ण धारण के लिए सबसे उची तुंगली तरजनी मानी गई है और जोतिश और अपने पंडितों की सलाह से रत्न धारण करना चाहिए धातू धारण करना चाहिए जैस्री कृष्णा